गुड इवनिंग एवरीवन। आज जो है हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं, बहुत अच्छी टॉपिक है जिसको आप सभी लोग जानते हैं, जिसके लिए सभी लोग इंतजार कर रहे थे। जो आप कह रहे थे कि सर अभी दो वीडियो डाल चुके हैं और आगे के वीडियो कब आएगा, तो जैसे मैं बताया आपका इंतजार खत्म हुआ। मैं तीसरी वीडियो लेकर इसका आ रहा हूँ। इसके पहले वाले दो वीडियो हो चुके हैं। आज मैं जो है कुछ ऐसे क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो बहुत महत्वपूर्ण हैं आपके लिए और इसके आंसर सहित हैं। पूरा डिस्क्रिप्टिव है, पूरा डिस्क्रिप्शन के बारे में इसमें बात करते हैं, पूरे सभी का आंसर दिया हुआ है। हम लोग अच्छे से समझेंगे, बिल्कुल एक एक क्वेश्चन आए हुए पेपर में आए हुए क्वेश्चन हैं, उन्हीं को हम आज चर्चा करेंगे। जी हाँ दोस्तों, अभी आप लोग अगर ये, इस वीडियो को अच्छे से लास्ट तक बना, बना, बने रहिएगा और पूरा देखिएगा, तभी ये पूरे समझ में आएगा दोस्तों। तो चलते हैं सबसे पहले, जैसे कि आप सब जानते हो कि फटाफट की बात है कि पहला क्वेश्चन है स्वाधीनता संग्राम कब से प्रारंभ हुआ था। अगर हम बात करें दोस्तों, तो अगर हम बात करते हैं तो स्वाधीनता जो है, है ना, संग्राम कब से प्रारंभ मतलब माना जाता है, तो वैसे इसका 10 मई अठारह सौ सत्तावन मेरठ से, मेरठ कहाँ है भैया, उत्तर प्रदेश में। तो ये 10 मई अठारह सौ सत्तावन में आप सब जानते हो, ये उस दिन से उत्तर प्रदेश से जो है ये सबसे पहले यहाँ पे बोला जाता है कि स्वाधीनता संग्राम चालू हुआ था। ठीक है, आगे की अगर आप बात करें मध्य प्रदेश स्वतंत्रता संग्राम के प्रथम विद्रोह कहाँ पर हुए थे, ये भी क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश स्वतंत्रता संग्राम के प्रथम विद्रोह जो है कहाँ शुरू हुए थे। तो अगर मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें दोस्तों, तो आप जान सकते हैं कि मध्य प्रदेश में स्वतंत्रता संग्राम की प्रथम शुरुआत जो है नीमच में पहली बात हुआ। और किस सन में बेटा, ये अठारह सौ सत्तावन में। क्या बेटा, अठारह सौ सत्तावन में। और किस दिन, तीन जून को, तीन जून अठारह सौ सत्तावन को ये माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश में स्वतंत्रता संग्राम का विद्रोह प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों कि मुरार, मुरार छावनी में, मुरार छावनी विद्रोह कब हुआ था? तो मुरार छावनी में जो विद्रोह हुआ था चौदह जून अठारह सौ सत्तावन में हुआ था। कब हुआ था बेटा, चौदह जून अठारह सौ सत्तावन में जो है ये मुरार छावनी में सबसे पहले विद्रोह हुआ था। ठीक है, आगे की अगर हम बात करें दोस्तों तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, शिवपुर में विद्रोह कब हुआ था? तो शिवपुर में विद्रोह जो है, क्योंकि ज़्यादा मध्य प्रदेश संबंधित क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण है। mp psc के जो मेरे भाई बहन तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप इस वीडियो को लगातार लास्ट तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको जो बात करने वाला हूँ, जो आप देख पा रहे होंगे कि शिवपुर में विद्रोह कब हुआ था, तो 20 जून की बात है बेटा, 20 जून अठारह सौ सत्तावन को। ठीक है, 20 जून अठारह सौ सत्तावन को जो है सबसे पहले जो है, है ना, ये विद्रोह हुआ था, शिवपुर में विद्रोह हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ग्वालियर भूभाग का नेतृत्व किसने किया था? ग्वालियर भूभाग का नेतृत्व किसने किया था? ये अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, तो ग्वालियर भूभाग का नेतृत्व किसने किया था? तो रानी लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे ने। रानी लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे ऐसे थे जिन्होंने ये इसका नेतृत्व किया था। किसका, इसका नेतृत्व किया था बताइए इन्होंने? इन्होंने जो है, है ना, उत्तर प्रदेश की पूरी भूमि जो ग्वालियर वाली भूमि है उसको पूरा उनके अंदर में था। तो किसके किसके? लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे।
तात्या टोपे को पकड़ने में किसने के मतलब तात्या टोपे को पकड़ने को में किसने सहायता की थी? तो जानते हो सिंधिया के सामंत ने जो है इनकी जो है हेल्प किए थे, जो एक तरह से विश्वासघात कहलाता है, ठीक है। आगे क्वेश्चन की अगर हम बात करें दोस्तों तो तात्या टोपे को फांसी कहाँ दी गई थी? तो ये भी कई बार पेपर में आए हुए हैं। तात्या टोपे की फांसी आपका शिवपुर में, शिवपुरी में जो है इनकी फांसी, इनको फांसी दी गई थी। मध्य प्रदेश में अंग्रेजों के खिलाफ सर्वप्रथम किस क्षेत्र में देखी गई थी? खिलाफत सर्वप्रथम किस क्षेत्र में देखी गई थी? तो महाकौशल क्षेत्र में 1818 में। मेरे दोस्तों जो मैं बता रहा हूँ महाकौशल क्षेत्र में 1818 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें मेरे दोस्त तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप जानो देखते हैं, अप्पा जी भोसले का संबंध किस क्षेत्र की क्रांति से है? अप्पा जी भोसले का संबंध, मेरी बात दोस्तों समझिए, बड़े अच्छे गौर से समझिए, अप्पा जी भोसले का संबंध किस क्षेत्र की क्रांति से है? तो ये महाकौशल के क्रांति क्षेत्र से है, 1818 की बात है। दूसरी बात 1833 में रामगढ़, 1833 में रामगढ़ में विद्रोह किसने किया था? तो 1833 में रामगढ़, रामगढ़ में नरेश जुहार सिंह के पुत्र, नरेश जुहार सिंह के जो पुत्र हैं, है ना, ने किया था, देवनाथ सिंह ने किया था, ठीक है। तो रामगढ़ नरेश जुहार, जुझार सिंह के पुत्र देवनाथ सिंह ने जो है इनका ने किया था, ठीक है। आगे क्वेश्चन अगर हम बात करते हैं तो देख पा रहे हैं ग्वालियर के निकट मुरार छावनी में अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो देख पा रहे हो कि ग्वालियर के निकट मुरार छावनी में सैनिक विद्रोह कब हुआ था? तो वो सैनिक विद्रोह बीस चौदह जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ था, चौदह जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। ग्वालियर के निकट एक मुरार छावनी में सैनिक विद्रोह हुआ था, वो कहाँ तो कब हुआ था? तो चौदह जून अठारह सौ सत्तावन में ग्वालियर के निकट मुरार छावनी में उनमें सैनिक विद्रोह हो गया था, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा महत्वपूर्ण क्वेश्चन था मेरे दोस्त, और इसमें आप अच्छे से आपने समझा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है शंकर शाह किसका वंशज था? देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन है कि शंकर शाह जो थे वो किसके वंशज थे? शंकर शाह किसके वंशज थे? तो जैसा कि आप देख ही पा रहे हो शंकर शाह जो है आप समझ रहे हैं रानी दुर्गावती के जो है वंशज थे, ठीक है। अगला अठारह सौ सत्तावन क्रांति में श्री बहादुर ने देवी सिंह का संबंध किस क्षेत्र का विद्रोह से था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में श्री बहादुर व देव सिंह का संबंध किस क्षेत्र के विद्रोह से था? तो आप देख सकते हैं ये किस विद्रोह से था, तो इसमें आप देख सकते हैं मंडला, मंडला से था। इंदौर सैनिकों के विद्रोह का नेतृत्व, इंदौर सैनिकों के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? इंदौर सैनिकों के नेतृत्व का विद्रोह जो है सादत खां, साद, सादत खान ने इंदौर सैनिक विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? सादत खान ने किया था। इंदौर सैनिकों का विद्रोह का मतलब नेतृत्व करता थे सादत खान। इंदौर सैनिक विद्रोह कब हुआ था? तो ये बीस जून अठारह सौ सोलह, अठारह सौ सत्तावन में हुआ था, ये इंदौर में ही, और सादत खान ने इसका जो है वो किया था, ठीक है, जिम्मा उठाया था। तो ये भी एक थोड़ा महत्वपूर्ण है आ, पेपर के दृष्टि से, इसलिए थोड़ा इसको आप फोकस करिएगा, समझिएगा और अच्छे से कोशिश करिएगा, ठीक है।
अच्छा, इंदौर सैनिक विद्रोह में अंग्रेजों का साथ किसने दिया था? तो देखिए बेटा, इंदौर सैनिक विद्रोह जब हुआ था अंग्रेजों के साथ साथ भोपाल के बेगम सिकंदर ने दिया था, ठीक है। तो ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण है। शाहजादा हुमायूं किस नाम से मंदसौर का राजा बना? शाहजादा हुमायूं किस वंश से? तो नाम से तो फिरोज शाह के नाम से जो है मंदसौर का राजा बना। पर शहजादा फिरोज जो है फिरोज शाह के नाम से पड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, बंगाल रेजिमेंट का कैप्टन बेंजामिन हैब्स किस घटना में मारा गया था? देखिए दोस्तों, बंगाल रेजिमेंट का कैप्टन बेंजामिन हैब्स किस घटना में मारा गया था? तो इसका आंसर है मंडलेश्वर की केंद्रीय जेल की घटना है ये। मंडलेश्वर की क्या है? केंद्रीय जेल की घटना है। अवंती किस रियासत की रानी थी? देखिए एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अवंती जो है अठारह मंडला जिले की रामगढ़ रियासत की थी। कहाँ की थी बेटा? मंडला जिले के रामगढ़ रियासत की थी, महारानी थी रानी अवंतीबाई। अगला क्वेश्चन है, आप देख अठारह सत्तावन में रामगढ़ किसने हमला किया था? अंग्रेजों, अंग्रेज सेनापति बॉर्डन ने संगठित सेना के साथ जो है इनका सबसे हमला किया था, अंग्रेज सैनिक गॉर्डन ने किया था। रानी अवंतीबाई के अंगरक्षक का नाम क्या था? तो आप जानते हो रानी अवंतीबाई के अंगरक्षक का नाम है गिरधारी बाई। क्या है दोस्तों? गिरधारी बाई था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन कब हुआ था? अठारह सौ पचासी में हुआ था। कांग्रेस का सातवां सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो कांग्रेस का जो सातवां सम्मेलन है ये नागपुर तत्कालीन मध्य प्रदेश के भूभाग पर, नागपुर यानी तत्कालीन मध्य प्रदेश के भूभाग पर। राष्ट्रीय ध्वज फहराने के कारण किस जेल, किससे जेल हुई थी? तो सुंदरलाल को छः साल मतलब छः माह का कारावास हुआ था। मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ सोलह में अगर हम बात करते हैं, मध्य प्रदेश उन्नीस सौ सोलह में है ना, मध्य प्रदेश के सिवनी जिले से, या नहीं, मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ सोलह में स्वतंत्रता आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो सिवनी जिले से हुआ उन्नीस सौ सोलह में, ठीक है। उन्नीस सौ तेईस में नागपुर झंडा सत्याग्रह के नेतृत्व में किसने किया था? उन्नीस सौ तेईस में नंगा, नागपुर झंडा सत्याग्रह के नेतृत्व किसने किया था? भवानी दीन या पूरन चंद राका, भवानी दीन या पूरन चंद राका। मध्य प्रदेश के नमक सत्याग्रह कहाँ हुआ था? तो सिवनी जिले के गांधी चौक पर। मध्य प्रदेश के नमक सत्याग्रह कहाँ हुआ था? तो सिवनी जिले के गांधी चौक पर, ठीक है। मेरे बात दोस्तों समझ में आ रहा है, ठीक है।